दोस्तों मुझे ये स्पेशल टाइब को बॉक्स पाक मिला हुआ है वन प्लस की तरफ से चलिए मैं आपको इसकी फटाफट अन्बॉक्सिंग करके बताता हूँ वैसे इसमें दो प्रडक्स है तो ये लिजे ये है बॉक्स पाकिंग और ये लिजे बॉक्स को मैंने खोल दिय भॉक्स में दो प्रडक्स है ये देखिया यह वन प्लस नओर और यह वन प्लस नओर बज टू अब बट्स है इसके उपर अलग से फिलाल एस वीडियो में मैं आपको जो वन प्लस नौरट सी ट्री लाइट है इसके अन्बॉक्सिंग करके बताने वाला हूँ तो यह यह है OnePlus Nord CE3 Lite 5G का box pack और यह जो variant मेरे पास है, इसमें 8GB RAM है और 256GB storage space दिया हुआ है, box के अंदर, इस box के अंदर, यह कुछ membership cards है, यह है red cable club card, कुछ stickers है OnePlus Nord के, safety guide, quick start guide, और यह है thank you card, यहां पर sim tray ejector pin दिया हुआ है, silicon case भी box के अंदर दिया हुआ है, और यह है handset, यह है pastel lime color variant, जो की काफी interesting color है, फिलाल दिखते हैं कि box में और क्या-क्या है, handset के अलावा, तो box में यह 80W का, super VOOC charger दिया हुआ है, और यह है USB to type C cable, तो sim tray को मैंने eject कर लिया है, और यह hybrid slot के साथ में आता है, अब दो nano sim यह फिर एक nano sim और एक micro SD card इसमें use कर पाएंगे, वैसे यह handset है, य दोनों support करता है, मतलब कि आप Jio as well as Atel, दोनों 5G networks इस पर use कर पाएंगे, अब यह handset है, इसका pricing के है, उसके बार में जानकारी मैंने वीडियो के description में दिया हुआ है, डिजाइन के अगर बात करें तो यह glossy finishing के साथ में आता है, खास करके जो lime color है, यह काफी interesting है, in fact यह दो color options में available है, lime और gray color, gray color एक तरह से traditional look देता है, classy look देता है, लेकिन अगर आपको कुछ अलग चाहिए, यह एक बहुत बढ़िया color है, वैसे जो back side है, इस पर fingerprint के धबबे पड़ते हैं, जो कि आप देख सकते हैं, इसे आपको बार बार clean करना पड़ेगा, प्लस यह तोड़ा सा speakers के साथ में आता है, यहाँ पर है volume rockers, यह है sim tray और इसमें audio jack भी दिया हुआ है, तो वही सेम traditional oneplus का look इसमें दिया हुआ है, camera को जो module है, यह भी काफी बढ़िया तरीके से प्लेस किया हुआ है, interesting design, interesting color, और जो hand feel है यह भी काफी अच्छा है, वैसे जो handset है, इसका वजन है तकरीबन 195 grams, और thickness के अगर बात करें, तो वो है 8.3 mm, तो यह है इसका default wallpaper, जैसा color यहाँ पर है, वैसा ही color यह जो wallpaper है, इस पर दिया हुआ है, तो काफी बढ़िया user experience, user को मिलने वाला है, जब वो पहली बार इस smartphone को use करना शूरू करेंगे, यह oxygen OS 13.1 रन कर रहा है out of the box, और Android 13 पर based है, तो latest operating system आपको इस पर मिलने वाला है, इसका जो screen है, यह 6.72 inches का है, FD plus resolution के साथ में आता है, यह LCD display है, लेकिन यह 120 Hz refresh rate support के साथ में आता है, 240 Hz touch sampling है, गेमिंग के लिए अच्छा है, और 550 nits brightness है, typical 680 nits peak brightness है, धूप में यह कुछ हर तक visible है, तो 8 GB RAM के साथ में आपक expansion का भी option मिलता है, आप double the RAM कर सकते है, 16 GB कर सकते है, LPWDR 4X RAM है, और UFS 2.2 storage है, इसमें 256 GB storage space दिया हुआ है, तो मैंने इस पर N2 benchmark रण किया था और यह score मिला हुआ है, 3,93,000 के आसपास, इसमें Snapdragon 695 5G processor यूज किया गया है, यह octa-core processor है, और यह score है, यह काफी बढ़िया है, इस यह खेल के बताता हूँ, वैसे इसकी जो sound quality है, यह काफी impressive है, लेकिन उसके बारे में मैं आपको यह जो game है, यह खेलने के बार बताने में पला हूँ, तो मैं यहाँ पर यह थोड़ा सा game खेल लेता है, graphics की quality अच्छी है, प्लाइस बेंप्ले है, यह काफी smooth भी है, यह अगर आप जादा movies वाच करते हैं, तो इसके लिए यह काफी बढ़िया है, इसलिए क्योंकि एक तो display की quality अच्छी है, प्लस यह stereo speakers के साथ में आता है, अगर आप earphones यूज नहीं कर रहे हैं, speaker के जरीए जो quality है, काफी बढ़िया आपको मिलने वाली है, लेकिन इसका जो volume है यह कुछ जादा ही loud है, तो यह है मेरा वीडियो जो कि मैं play कर रहा हूँ, और जो volume है, इसे मैं increase कर रहा है, तो volume अब 100% है, और अब यह देखे रहे हैं, पसंद तक है, इसी से आप समझ गएंगे कि इस्टिकना loud है, तो यह जो handset है, इसे use करके मान लिजा, आप चोड़ा सा party कर रहे हैं, वहाँ पर कुछ video प्ले कर रहे हैं, या फिर audio प्ले कर रहे हैं, गाना प्ले कर रहे हैं, काफी loud है actually, आपको एक external speaker की जरूरत ने पड़े काफी impressive है, चलिए अब camera की बात करते हैं, रियर साइट पर 108 megapixel, 2 megapixel और 2 megapixel triple camera setup दिया हुआ है, और जो front camera है, वो 16 megapixel का है, तो 2 megapixel depth है और 2 megapixel macro है, camera का interface इस प्रकार का है, यहाँ पर आपको photo mode मिलता है, वीडियो आप शूट कर पाएंगे, maximum 1080p में, night mode है, portrait mode है, more में आपको य extra HD का option दिया हुआ है, जो कि full 108 megapixel में photos, high quality में photos shoot करता है, तो यह कुछ samples है, मैं Delhi गया था, तो वहाँ पर यह जो smartphone ही लिके गया था, और यह जो shot आप देख रहे हैं, train में shoot किया हुआ है, अलग-अलग filter options उस करके, look and feel काफी हद तक जो filters है, वो change करते हैं, और एक अलग ही look द selfie shot, काफी amazing selfie shoot करता है, और यह shot काफी interesting मुझे इसलिए लगा क्योंकि, यहाँ पर sun को भी capture किया हुआ है, कुतब मिनार भी है, plane भी है, और moon भी है, जीना दोस्तों वो जो चोटा सा dot आप देख रहे हैं, वो moon है, यह एक और shot है, जब plane pass हो रहा था, कुतब मिनार के उपर से, काफी interesting shot था, और इस sunset ने काफी बढ़िया तरीके से उसे capture किया हुआ है, यह एक general portrait shot है, जहाँ पर जो कुतब मिनार है, उसे मैंने blur किया हुआ है, यही same shot मैंने photo mode में shoot किया हुआ है, sun कुतब मिनार के पीछे, यह भी shot काफी interesting है, और dynamic range इसका काफी अच्छा है, यहाँ से आपको अच्छा idea मिल गया होगा, एक part shaded है, sun का जो rays है, वो पढ़ रहा है, और यह कुछ और shots है, portrait shots, जो कि मैंने वहीं पर shoot किया हुआ है, कुछ और कुतब मिनार की shots, यह है bottom top shot, यह selfie, यह भी काफी अच्छा है, तो यह जो handset है, इसने काफी बढ़िया काम किया है, अगर मैं camera quality की बात करूँ, तो यह above average to excellent level का है, पार्लिमेंट के वहाँ पर shoot किया था, यह मैंने इंडिया gate के यहाँ पर shoot किया हुआ है, directly facing the sun, actually sun subject के पीछे है, यहाँ से आपका idea मिल का होगा, और यहाँ पर sun camera की पीछे है, तो काफी बढ़िया shot shoot करता है, अगर आप बढ़िया lighting condition में photos shoot करेंगे तो, यह कुछ और shots है, यह है low light shots, और यह है video, मैंने इसी smartphone के साथ में shoot किया हुआ है, इससे आपका idea मिल जाएगा कि यह कितना हद तक stable है, night shots भी यह काफी बढ़िया capture करता है, अब इसमें 5000 mAh की बैटरी है, जो की आसानी से 1.5 to 2 days का battery life आपको देदेगा, अगें depend करता है आपके usage पर, और 67 watt का charging support के साथ में आता है, लेकिन box में 80 watt का charger दिया हुआ है, अभी जो 67 watt charging support है, 30 minutes में 0 to 80% तक handset को charge कर सकता है, मतलब कि आपको almost 1 day का battery life मिल सकता है, 30 minutes charge में, तो यह है OnePlus Nord CE3 Lite 5G smartphone, इसका pricing वीडियो के description में दिया हुआ है, लिंक भी दिया हु है, इस वीडियो को लाइक जरू कीजे और देखते रहिए